पीरियोडिक टेबल में जब हम ग्रुप फोर के एलिमेंट्स को देखते हैं जिसमें कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, टिन वगैरह आते हैं, तो ये एक स्पेशल स्ट्रक्चर बनाते हैं जिसको हम कहते हैं Diamond Structure. Diamond Structure जो है वो जितने अभी तक हमने स्ट्रक्चर्स पढ़े हैं, क्रिस्टल सिस्टम्स पढ़े हैं, सेवन क्रिस्टल सिस्टम और फोर्टीन ब्रेविस लैटिस होती हैं, उनके उनसे ये एक अलग स्ट्रक्चर है। अब और दूसरी बात ये कि ये एक, इसको हम लैटिस भी नहीं कहते, ये एक नॉन ब्रेविस लैटिस है। क्यों नॉन ब्रेविस लैटिस है? क्योंकि ये लैटिस की जो कंडीशन है कि इसके इर्द गिर्द जो एटम्स हैं उनकी जो सराउंडिंग्स हैं वो आइडेंटिकल होनी चाहिए, वो Diamond Structure जो है वो उस क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं करता। इस वजह से जो Diamond Structure है वो एक नॉन ब्रेविस लैटिस होती है। तो Diamond Structure जो है वो चूँकि ये सारे एलिमेंट्स जो है वो Diamond Structure बना बनाते हैं, तो फिर हम देखते हैं कि Diamond Structure का किस तरह का ये होता है। अब हम Diamond Structure को अगर देखें तो अगर हम इसको कंपेयर करें कि जो सेवन हमारे पास क्रिस्टल सिस्टम है उसके अंदर किस के अंडर हम उसको लेके आ सकते हैं, तो वो क्यूबिक स्ट्रक्चर बनाता है या फिर एक हेक्सागोनल स्ट्रक्चर बनाता है। लेकिन क्यूबिक स्ट्रक्चर जो है वो ज़्यादा कॉमन जो हम डायमंड को देखते हैं, इन इन एलिमेंट्स को जो कि उन्होंने स्ट्रक्चर बनाया हुआ होता है डायमंड, तो वो ज़्यादा क्यूबिक स्ट्रक्चर जो है वो ज़्यादा कॉमन होता है, इसलिए हम इसी की तरफ फोकस करते हैं। इसके बाद फिर हम क्यूबिक में अगर वो है तो आ, हम देखते हैं कि उसकी फिर स्पेस लैटिस कौन सी है, तो वो एफसीसी है। अब स्पेस लैटिस एफसीसी है, लेकिन एफसीसी के साथ साथ क्या है कि फोर एडिशनल एटम्स होते हैं, फोर जो बॉडी डायगोनल्स होते हैं उस क्यूब के, उसके अलोंग फोर एडिशनल एटम जो है वो लाई कर रहे होते हैं। सो बेसिकली क्या हम कहेंगे कि जो Diamond Structure है वो एक एफसीसी है, उसके साथ चार एडिशनल एटम्स हैं जो कि लाई करें along the four body diagonals. ये सारा स्ट्रक्चर जो मिलके है वो Diamond Structure बन, बनता है। इसके अलावा हम इसको यूँ भी डिस्क्राइब कर सकते हैं कि जो अगर स्पेस लैटिस एफसीसी है तो इसका मतलब है जो बेसिस है वो दो कार्बन एटम्स की, अगर हम एलिमेंट जो है वो आ, कार्बन का ले रहे हैं कि कार्बन को हम कंसीडर करते हैं, उसका मतलब है जो बेसिस है वो दो कार्बन एटम्स के ऊपर मुश्तमिल है। एक एटम तो उसका लाई कर रहा है एट द लैटिस पॉइंट और दूसरा एटम जो है वो लाई करता है at a distance of one quarter of the body diagonal from the lattice point. अभी I think हम इसके ऊपर फोकस करते हैं कि हम यूँ देखते हैं कि ये किस तरह से इसका स्ट्रक्चर बनता है, यानी कि एफसीसी लैटिस और फोर एडिशनल एटम जो है वो फोर बॉडी डायगोनल्स के अलोंग जो है वो लाइक लाइक कर रहे हैं। इसको, इस चीज़ को कंसिडर करते हुए हम इसके जो स्ट्रक्चर है उसको ड्रॉ करते हैं।
अब हम डायमंड के स्ट्रक्चर को ड्रॉ करते हैं। सो डायमंड के स्ट्रक्चर को ड्रॉ करने की सबसे पहले ये स्टेप ये है कि मैंने एक सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर बना दिया यहाँ पे। अब सिंपल क्यूबिक के बाद मैंने इसको एफसीसी बनाना है। एफसीसी का मतलब ये है कि मैं इसके हर फेस के सेंटर में एक एटम जो है वो मैं प्लेस कर दूँगी। तो यहाँ पे मैंने एक एटम लगा दिया जो राइट वाला फेस है, इसी तरह से जो बॉटम वाला है उसके मिडल में, और फिर लेफ्ट साइड का जो फेस है उसके मिडल में, और ये टॉप के में, और ये जो बैक साइड के ऊपर फेस है उसके मिडल में, और जो फ्रंट साइड का है उसका मिडल रफली ये बन जाएगा। तो ये हमारे पास एक एफसीसी लैटिस होगी। अब इसके बाद क्या था डायमंड के स्ट्रक्चर में कि हम जो फोर डायगोनल्स हैं उसके अलोंग जो एटम्स की को प्लेस करेंगे। अब मैंने एक और यहाँ पे क्यूबिक स्ट्रक्चर अलग से सेपरेट बनाया और मैंने फोर जो इसके डायगोनल्स हैं वो भी ड्रॉ कर दिए हैं। अब आप यहाँ पे देखिए, ये जो सबसे पहला डायगोनल है ये कहाँ से आ रहा है, ये जो बैक साइड है क्यूब की उससे वो आके फ्रंट साइड के ऊपर आ रहा है। ये नंबर वन डायगोनल हो गया। नंबर टू जो है वो फ्रंट साइड से ये बैक साइड के ऊपर जा रहा है, और number three diagonal front side से अगेन बैक वाली डायरेक्शन की तरफ जा रहा है, और लास्ट वन फोर्थ जो डायगोनल होगा वो बैक साइड से इस तरह से फ्रंट वाली साइड के ऊपर आ रहा है। तो ये डायगोनल हो गया। मैं इसको आ, इसको लेबल भी कर देती हूँ, I think किसी कलर से कर देती हूँ। ये वन है, जस्ट अ मिनट, सो इसको मैं कह देती हूँ ये वन है, ये टू डायगोनल, दिस इज थ्री और दिस इज फोर। अब मैंने यहाँ पे क्या है, एटम्स को प्लेस करना है। तो जो एटम्स इन डायगोनल्स के अलॉन्ग प्लेस करेंगे उनकी पोजीशंस क्या होंगी, उनकी पोजीशन एक, अगर एटम की पोजीशन वन बाय फोर है, सो अगर एक एटम की पोजीशन वन बाय फोर है, सो वन बाय फोर, तो जो दूसरे वाला डायगोनल के अलॉन्ग होगी वो थ्री बाय फोर होगी। So that will be three by four. इसको मैं दोबारा से ट्राई करती हूँ ड्रॉ करने की, that will be three by four, और फिर जो थर्ड वन होगा वो अगेन फिर वन बाय फोर, और फिर जो लास्ट वन है वो थ्री बाय फोर, यानी कि ये उनकी पोजीशंस होंगी। तो हम अब इनको ड्रॉ करते हैं। मैं कोई कलर चेंज कर लेती हूँ। सो, अब देखिए जो पहले वाला हमारे पास डायगोनल है वो बेसिकली आ रहा है from from the from back to the front. तो इसका वन बाय फोर्थ का मतलब है अगर मैं पूरे डायगोनल की लेंथ वन ले रही हूँ तो वन बाय फोर्थ तकरीबन रफली यहाँ पे लाई करेगा। इसी तरह से जो सेकंड वाला डायगोनल है इसके ऊपर जो पोजीशन होगी that will be three by fourth. So अगर पूरा डायगोनल वन है तो इसको हम चार हिस्सों में डिवाइड कर लेते हैं, सो थ्री बाय फोर्थ रफली यहाँ पे आ जाएगा। सो जो डायगोनल थ्री है वो अगेन फिर वन बाय फोर्थ के ऊपर होगा। सो जो एटम यानी कि हम प्लेस करेंगे इसके ऊपर वो वन बाय फोर्थ के ऊपर है, तो वन बाय फोर्थ यहाँ पे रफली आ गया और जो लास्ट वाला है डायगोनल उसके ऊपर एटम जो प्लेस हो रहा है वो थ्री बाय फोर्थ के ऊपर है। सो थ्री बाय फोर्थ का मतलब है वो रफली यहाँ पे इसकी पोजीशन होगी। अब ये मैंने डायगोनल्स के अलॉन्ग जो एटम्स की पोजीशन पोजीशंस को शो कर दिया है। अब अगर मैं ये जो राइट साइड पे थी मेरा स्ट्रक्चर एफसीसी, अगर अब मैं इस स्ट्रक्चर को इसके ऊपर लाइक इसको मर्ज कर देते हैं, तो क्या होगा, बेसिकली मैं इस वाले जो सेकंड वाला डायगोनल वाला जो मैंने फोर डायगोनल्स ड्रॉ किए इसके अंदर मैं इन एटम्स को जो कि पहले वाले स्ट्रक्चर में मैंने फेस के ऊपर प्लेस किए थे वो मैं यहाँ पे प्लेस कर देती हूँ। अब यहाँ पे देखिए मैंने इन सारे एटम्स को जो यहाँ पे फेस के ऊपर थे वो मैंने यहाँ पे रीड्रॉ कर दिए। तो ये जो पूरा स्ट्रक्चर हमारे पास बन गया है ये Diamond Structure है। इसके अंदर अगर आप, आप देखें कि जो कार्बन एटम्स हैं, जो कि अगर मैंने ये कार्बन वाला एलिमेंट लिया उसका मैंने Diamond Structure बनाया, तो मैं अगर अगर मैं ये वाला मिडल, ये वाला जो नंबर वन डायगोनल जो मैंने था इसको अगर मैं एटम को देखूं तो ये वाला जो एटम है बेसिकली ये एक अपना बॉन्ड बनाता है एक एटम कौन से वाले के साथ जो कॉर्नर के ऊपर है, और बाकी तीन जो है वो अपने जो उसके नियरेस्ट फेस होंगे उनके एटम्स के साथ बनाता है, ताकि उसका जो उसकी जो आउटर मोस्ट शेल है वो कंप्लीट हो जाए, यानी कि कोवलेंट बॉन्ड बनाता है। अम, तो अगर मैं उनको अब ड्रॉ करना चाहूँ, कोई मैं डिफरेंट कलर यूज कर लेती हूँ। ओके, सो देखिए अब जैसे ये वाला जो एटम था, जो ये वाला एटम है, एक तो ये कॉर्नर वाले के साथ बना रहा है अपना बॉन्ड, और उसके बाद चूंकि ये बैक साइड के ऊपर है और वन फोर्थ की पोजीशन के ऊपर है, और इसके जो इसके जो नियरेस्ट होगा वो इसका जो बॉटम वाला है फेस इसके साथ वो एक बॉन्ड बनाएगा, और उसके बाद जो इसकी लेफ्ट साइड पे फेस है उसके साथ बनाएगा, और जो बैक साइड पे फेस है यानी कि एटम जो उसके ऊपर प्लेस हुआ है उसके साथ बॉन्ड बनाएगा, तो बैक साइड वाला ये है। सो ये इस तरह से वो अपने जो फोर ये बॉन्ड्स बनाएगा, कोवलेंट बॉन्ड्स जो अपने जो उसके साथ नियरेस्ट उसके नेबरिंग एटम्स हैं। इसी तरह से हम थर्ड वाले का देख लेते हैं, जो थर्ड के लॉन्ग बॉडी डायगोनल के लॉन्ग एटम प्लेस किया हुआ था, एक तो वो बॉन्ड बना रहा है उसके साथ कॉर्नर के साथ, और जो दूसरा उसका बॉन्ड बनेगा वो चूंकि अगेन ये वन बाय फोर्थ की पोजीशन के ऊपर है तो ये नीचे वाले फेस के साथ एक बॉन्ड बनाएगा, और फिर दूसरा ये राइट वाले फेस के साथ, यही इसके नियरेस्ट है, और जो थर्ड वन है वो चूंकि ये फ्रंट साइड के ऊपर है तो फ्रंट वाले के अलोंग जो है वो बॉन्ड बनाएगा।
अब हम फोर्थ वाले सेकंड वाले के ऊपर चले, पहले हम देख लेते हैं जो सेकंड वाले के लॉन्ग है ये किधर से, ये फ्रंट साइड से बैक साइड पे जा रहा है। एक तो ये कॉर्नर इसके कॉर्नर, एक तो ये अपना बॉन्ड इसने कॉर्नर वाले एटम के साथ बना लिया, बाकी वो फेस के जो एटम्स उनके साथ बॉन्ड बनाएगा। तो आम, ये इस वाले फेस के साथ जो राइट साइड पे आ गया और चूंकि ये अपवर्ड वाली पोजीशन में है तो ये टॉप वाला जो फेस है उसके साथ बनाएगा। और फिर आम, ये जो फोर्थ वन है, चूंकि ये अब किस साइड पे है, ये बैक साइड पे ज्यादा उसके क्लोज है, तो जो बैक साइड के ऊपर एटम इस होगा वो ये वाला होगा, यानी कि जो बॉन्ड बनाएगा ये इसके साथ बनाएगा, इस तरह से इसका स्ट्रक्चर बनेगा। नेक्स्ट हम देख लेते हैं अब ये जो लास्ट वाले डायगोनल के लॉन्ग है, फोर्थ वाले के लॉन्ग, ये क्या है, ये बैक साइड से फ्रंट साइड के ऊपर आ रहा है। सो फ्रंट साइड के ऊपर जो इसने तीन फेस के ऊपर बॉन्ड्स बनानी है, पहले वो इसका जो नियरेस्ट है वो ये है uh, इस फेस के ऊपर, और फिर सेकंड जो है वो चूंकि फ्रंट साइड के ऊपर आ रहा है तो इसका मतलब है फ्रंट वाले फेस के ऊपर वो अपना बॉन्ड बनाएगा जो एटम है उसके साथ, और और ये चूंकि फ्रंट साइड पे है और लेकिन टॉप की पोजीशन के ऊपर है, तो ये जो टॉप के ऊपर है यानी कि जो टॉप फेस है उसके ऊपर जो एटम है उसके साथ ये बॉन्ड बनाएगा। तो ये जो इस तरह का हमारे पास स्ट्रक्चर बना है इसको हम कहते हैं Diamond Structure. कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की डिस्कशन कर लेते हैं कि जो सबसे पहला ये है कि जो Diamond Structure होता है वो एक नॉन ब्रेविस लैटिस है। इसके हम ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ कि क्यों नॉन ब्रेविस लैटिस है, क्योंकि उसके एडिशनली फोर एटम्स उस लाई कर रहे होते हैं अलॉन्ग द बॉडी डायगोनल, और जितने हम लोगों ने Structures पढ़े हैं वो उनसे एक डिफरेंट स्ट्रक्चर बना रहा है और वो uh, जो लैटिस की कंडीशन होती है वो उसको फुलफिल नहीं कर रहा, क्योंकि जो एटम्स एक लैटिस में जो एटम्स हैं उनकी सेम ओरिएंटेशन और सराउंडिंग्स होनी चाहिए, जिसको वो फुलफिल नहीं करता, वो स्ट्रक्चर जो है वो उनके सेम एटम्स की सेम सराउंडिंग्स नहीं रहती, इसलिए जो डायमंड है वो एक नॉन ब्रेविस लैटिस है। फिर ये कि जो फॉर एग्जांपल मैंने जैसे Diamond Structure भी जो ड्रॉ किया था वो मैंने कार्बन को लेके कहा था, तो कार्बन की जो वैलेंसी जो है वो फोर है, बल्कि ग्रुप फोर में जितने भी एलिमेंट्स उन सबकी वैलेंसी फोर है, तो जो कोवलेंट बॉन्डिंग होती है वो इस तरह से बनते हैं कि वो सारी एक इस तरह से अटैच होते हैं एटम्स कि वो एक टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर जो है वो बनाते हैं। Um, जैसे मैंने अभी ड्रॉ किया स्ट्रक्चर, तो आपने वहाँ देखा होगा कि एक जो कार्बन का एटम है वो अटैच्ड है to the nearest four atoms, तो उसकी वजह से जो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर होगा वो फोर होगा।
अब हम अगर बात करें number of atoms per unit cell की, तो number of atoms per unit cell इस केस में कितने होंगे? अब देखिए, जो क्यूब है, क्यूब के एट कॉर्नर्स हैं, एट कॉर्नर से हर कॉर्नर से हमें वन बाई एट्थ मिल रहा है, तो टोटल हो गया eight times one by eight plus उसके फेस के ऊपर कितने फेस है, सिक्स फेस है, सिक्स फेस से हमें कितनी कंट्रीब्यूशन मिल रही है, हर फेस से हमें आधा एटम मिल रहा है, तो सिक्स टाइम्स हाफ फेस से कंट्रीब्यूशन होगी प्लस फोर। ये फोर का क्या मतलब है, ये वो वाले एटम्स हैं जो कि पूरे उस वाले यूनिट सेल के अंदर लाई करे अलोंग द डायगोनल्स, तो वो उनकी कंट्रीब्यूशन पूरी की पूरी होगी क्योंकि वो पूरा उस यूनिट सेल के अंदर लाई कर रहे हैं, तो प्लस फोर इसलिए हमने यहाँ पे लिखा है। तो टोटल नंबर ऑफ एटम्स जो होंगे पर यूनिट सेल वो डायमंड में एट हो जाएंगे। अब नेक्स्ट इसकी बात हम करते हैं पैकिंग फ्रैक्शन की। अच्छा, पैकिंग फ्रैक्शन तो अगर हम देखें सिर्फ एक एफसीसी की जो हमने लास्ट लेक्चर में कैलकुलेशन की थी उसकी पैकिंग फ्रैक्शन तो 0.74 आ रही थी, लेकिन इसकी जो पैकिंग फ्रैक्शन है वो 0.34 है, जो कि एक बेसिकली लूज्ड पैक स्ट्रक्चर की होती है। आ, आ, वो क्यों है बेसिकली, असल में जब फोर एडिशनल एटम्स भी इस तरह से इसके अंदर अरेंज है कि ओवरऑल जो स्ट्रक्चर है वो ज़्यादा ओपन हो जाता है, उसमें ज़्यादा वेकेंट पोजीशंस मिल जाती है, वो स्ट्रक्चर कुछ खुल जाता है, तो ओवरऑल कुछ वेकेंट स्पेसेस जो हैं वो ज़्यादा अवेलेबल हो जाते हैं, जिसकी वजह से उसकी जो पैकिंग फ्रैक्शन है वो जो है वो 0.34 है, जो कि हमारी सिंपल क्यूबिक या बीसीसी के अराउंड हमारी पैकिंग फ्रैक्शन की वैल्यू। इस वजह से हम इसे कहते हैं कि ये एक लूज्ड पैक स्ट्रक्चर है। अब मेरा ये जो यूनिट सेल है, अगर मैं इसका प्लेन व्यू देखना चाहूँ तो वो किस तरह से होगा? उसका क्या मतलब है कि आप यूँ समझ लें कि जैसे एक कमरा है जो कि क्यूब की शक्ल का है और आप उस कमरे की टॉप जो सीलिंग है उसके ऊपर से आप व्यू कर रहे हैं, उसके बिल्कुल ऊपर से आप जब व्यू करेंगे तो आपको क्या नज़र आएगा, वो बेसिकली हमने ड्रॉ करना है। तो जब आप ऊपर से देख रहे हैं तो इसका मतलब है आपको नीचे का जो फ्लोर है, जो फर्श है, वो नज़र आएगा, प्लस उसकी साइड की जो वॉल्स हैं वो भी नज़र आएंगी। तो किस तरह से एटम्स की जो है वो वहाँ पे पोजीशन होगी। अब हम देखें, ये मैंने वो नीचे का फ्लोर है वो बना लिया। अब इसको एटम्स को हम लाई करते हैं, तो एटम्स जो हैं वो कॉर्नर्स के ऊपर आ रहे हैं, ये जो फोर उसके कॉर्नर्स हैं नीचे वाले फ्लोर के, नीचे वाले प्लेन के, उसके जो फोर कॉर्नर्स हैं उनके ऊपर एटम लाई कर रहे हैं। और ये देखें, ये एटम कहाँ पे, ये एटम उसके जो फेस है उसके ऊपर लाई कर रहा है, उसके मिडल में।
और इसी तरह से ये वाला जो दूसरे वाले साइड का फेस है उसके मिडल में लाई कर रहा है और ये सारे इस तरह से इसके मिडल में लाई कर रहे हैं। अच्छा अब मैं अगर इसके कोऑर्डिनेट्स देखना चाहूँ या वो उनकी पोजीशंस कह लो, आप देखना चाहो कि क्या पोजीशंस होगी, तो अगर आप इसको देखें ये जो कॉर्नर्स के ऊपर है तो जो नीचे वाला फ्लोर है, जो नीचे वाला वो एक तरह से बिल्कुल नीचे है, आप उसको रीजन समझ सकते हैं। और उसके बाद मैं ऊपर से देख रही हूँ और ऊपर भी तो कॉर्नर के ऊपर एक एटम जो है वो लाई कर रहा है, जो कि कितनी डिस्टेंस के ऊपर है, वन डिस्टेंस के ऊपर है। तो इस पॉइंट के ऊपर जो कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे वो हो जाएंगे जीरो और वन, सारे कॉर्नर्स के ऊपर हो जाएंगे जीरो और वन, जीरो और वन, जीरो और वन। उसके बाद नेक्स्ट आ जाते हैं जो फेस। तो फेस जो है वो आपको पता है मिडल में है, यानी कि अगर पूरी लंबाई जो है वो वन है तो उसका मिडल है, तो उसका मतलब है ये वन बाई टू फेस का, ये फेस का वन बाई टू, ये भी वन बाई टू और ये भी वन बाई टू। अब ये कौन सा एटम है? ये वो वाला एटम है जो नीचे वाला जो प्लेन था उसके मिडल में लाई कर रहा है, यानी कि उसके फेस के ऊपर। लेकिन ये किस जगह के ऊपर है? ये चूंकि नीचे है बिल्कुल, तो इसलिए इसका कोऑर्डिनेट भी जीरो होगा, इसका कोऑर्डिनेट जीरो होगा। और अगर मैं इसी से ऊपर वाले फेस के ऊपर देखना चाहूँ तो उसका कोऑर्डिनेट क्या होगा, वो पूरे कितनी डिस्टेंस के ऊपर है, वो वन वाले डिस्टेंस के ऊपर, इसलिए इसके कोऑर्डिनेट जीरो और वन होंगे। अब हम देखते हैं जो डायगोनल्स वाले हैं। अब ये डायगोनल्स वाले मैंने यहाँ पे ड्रॉ किए हैं। अब ये देखें, ये जो हमारे फोर डायगोनल्स हैं ये उनके अलोंग हैं। अब जो सबसे पहले है, अगर मैं इनको डायगोनल्स को आपस में अटैच करना चाहूँ तो ये इस तरह से होंगे और इस साइड से ये डायगोनल्स हो गए। अब इसके इसके क्या पोजीशन होगी इस वाले की? ये सबसे पहले वाला जो है ये वन बाई फोर्थ पोजीशन के ऊपर है, तो ये वन बाई फोर्थ, और चूंकि ऑल्टरनेटिवली है सो वन बाई फोर्थ, और अगेन ये वाला थ्री बाई फोर, और फिर ये वन बाई फोर और ये थ्री बाई फोर। सो ये इस तरह से हमें एक तरह से जो यूनिट सेल उसका हम प्लेन व्यू जो है um, um, जो है उसको हम यूं देख सकते हैं, समझ सकते हैं। ये पिक्चर भी आप देख सकते हैं। लास्ट में एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट की डिस्कशन रह गई, वो हम कर लेते हैं। वो क्या है कि बेसिकली ये जो हमारे पास इंटीरियर एटम्स हैं, इंटीरियर एटम्स कौन से वाले, ये जो लाई कर रहे हैं अलॉन्ग द डायगोनल पोजीशंस, जो कि फोर हैं, फोर एटम्स हैं अलॉन्ग द फोर डायगोनल्स, इनके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे। तो अगर मैं ये कहूँ कि मैं आ, ये वाली साइड मेरी एक्स एक्सिस है, इसको मैं एक्स एक्सिस ले लेती हूँ और ये मेरा वाई एक्सिस है और ये इस साइड पे जेड एक्सिस है। तो फिर इनके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे? तो आम, सबसे पहले ये जो है अलोंग द डायगोनल वन, ये जो एटम है इसके कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे कि एक्स एक्सिस के अलॉन्ग ये वन बाय फोर्थ पोजीशन पे है, वाई के अलॉन्ग भी वन बाय फोर्थ पे और जेड के अलॉन्ग भी वन बाय फोर्थ पे है। तो इसके coordinates one by four, one by four, one by four होंगे। इसी तरह से जो नंबर टू पे है, जो नंबर टू वाले बॉडी डायगोनल के ऊपर एटम लाई कर रहा है यहाँ पे, इसका जो एक्स एक्सिस है वो थ्री बाय फोर है, वाई एक्सिस जो है वो भी थ्री बाय फोर है, लेकिन जेड एक्सिस जो है वो वन बाय फोर है। तो इसके ये कोऑर्डिनेट्स होंगे three by four, three by four and then one by four. Number three के ऊपर जो है, number three I mean like जो डायगोनल है उसके ऊपर ये वाला एटम जो लाई कर रहा है, इसका एक्स एक्सिस के लॉन्ग इसने थ्री बाय फोर डिस्टेंस पे है और वाई एक्सिस के लॉन्ग ये वन बाय फोर और जेड एक्सिस के along again three by four. So three by four, one by four, three by four इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे। नंबर फोर वाले का हम देखते हैं जो फोर्थ डायगोनल के ऊपर है, जो ये वाला आइटम है, इसमें जो एक्स एक्सिस है वो आ, आ, वो वन बाय फोर है और वाई जो है वो वाई जो है वो थ्री बाय फोर है और जेड जो है वो भी थ्री बाय फोर है। सो उसके कोऑर्डिनेट्स होंगे one by four, three by four and then again three by four.